हम सीख रहे हैं passage को punctuate करने का तरीका इसे पिछली वीडियो में हम इस passage के पहले दो जुम्लों को punctuate कर चुके थे अब हम इससे अगले हिस्से को punctuate करेंगे यह है तीसरा जुम्ला यहां से शुरू करते हैं एक मरतबह फिर इससे पहले दो जुम्लों को भी पढ़ लेते हैं ताके बात क्लियर हो जाए कि किस मतलब बात हो रही थी तींकर is one of the most laid-back tomcats I know he is fat and fluffy with black and white hair and he always wears a dull looking expression on his face and keeps yawning अब पढ़ते हैं अगला जुम्ला और दिखते हैं इससे हमने किस तरह से punctuate करना है इसके पहले letter को हम पहले ही capital कर चुके हैं आगे पढ़ते हैं अब ऐसा महसूस होता है यह जुमला यहां मुकमल हो गया है तो यहां हम क्या करेंगे यहां हम लगा देते हैं full stop का निशान और फिर हमने क्या करना है foreign ही बाद इसकी यह किया जाता है कि इसे अगले लफ का पहले letter जो है उसे capital कर दिया जाता है तो इसे हमने capital कर दिया और अब एक मरतबा फिर इस जुमले को गोर से देखते हैं कि इसमें अगर किसी और punctuation के इंशान की ज़रूरत हो तो उसे भी लगा देंगे his droopy looking अब यह droopy looking के अलफाज जो है यह जिसना के हमने पहली वीडियो में देखा था late back के जो अलफाज थे compound noun है तो इस तरह से यह droopy looking जो है यह भी compound noun है यानि droopy looking के अलफाज जो है यह दो अलफाज मिलकर एक ही noun जो है उसे describe कर रहे हैं एक तरह से हम कह सकते हैं यह दो मिलकर एक compound adjective बनाते हैं या compound noun बनाते हैं लहाजा इनके दरमयान आप क्या लगाएंगे hyphen के निशान तो इस तरह से droopy और looking के दरमयान यहाँ पे हमने लगा दिया hyphen के निशान और जैसे के इसे पिछली वीडियो में हमने सीखा था जहां भी लव्ज it साएगा तो इसे आपने चेक करना है इसे आपने खोल कर पढ़ना है जैसे it is इस तरह से पढ़ना है it is और चेक करना है कि इसकी sense बढ़नी है या नहीं अगर sense ना बन रही हो तो फिर इसी तरह से रहने देंगे क्योंकि इसका मतलब होगा कि ये possessive pronoun है यानि मल्कियत बताने के लिए इस्तमाल किया गया है जैसे कि इस तरह से कहा जाता है उसका या उसकी लेकिन अगर it is की sense बन रही हो तो फिर आप क्या करेंगे यहाँ टी और एस के तरमयान आपको लगाना होगा पॉस्टिफी का निशान क्योंकि फिर वो होगी इस की contraction या short form तो चलिए अब इस जुमले को इस के साथ पढ़ते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इस की कोई خاص sense नहीं बन रही लहाजा इसे हम इसी तरहां से रहने देंगे क्योंकि यह इस जो है यहाँ एक possessive pronoun के तोर पर इस्तमाल हुआ है इस clever years यानि उसके चौकने या हुश्यार कान अब यहाँ एक और एहम बात नोट करने की है और वो यह है कि आप देख सकते हैं जुमले के दरमयान में लफ्ist but 가 एस्तमाल किया गया है यानि सिर्फ एक मरतबा इस पूरे जुमले के बिल्कुल दरमयान में इस तरहां से ये एक इसे कहते हैं connector या फिर conjunction उसका इस्तमाल किया गया है जैसे कि लफ्ist होता है and or but वगारा जो इस किसम के ये छोटे-छोटे से अलफाज होते हैं जो जुम्ले के दो हिस्सों को आप पर मिलाते हैं या दो छोटे जुम्लों को अगर आपने जोड कर लिखना हो तो उनको मिलाने का इसी तरह से तरीका होता है कि उसके दरम्यान में इस तरह से ये connector लिख देते हैं और फिर आप दो चोटे जम्ले को एक ही जम्ले में शामिल कर सकते हैं तो जब इस तरह से किया जाता है, इसका मतलब है इस जम्ले के जो दो हिस्से हैं वो क्या है? वो independent clauses है यानि ये एक किसम का compound sentence है तो जो compound sentence होता है, जिसमें independent clauses का इस्तमाल किया गया हो उसके दरम्यान में अगर कोई connector इस्तमाल किया गया हो जैसे के लफ़ बाट, and या और तो फिर क्या किया जाता है? हमेशा इससे पहले एक कॉमा का निशान लगाए जाता है यानि शाट और बाट के दरम्यान हमने लगाना है इस तरह से कॉमा का निशान तो अब ये इस जुम्ले की जो punctuation है, ये मुकमल हो गई है आपकी याद देहाने के लिए यहां मैं बताती चलूं कि independent clause क्या होता है, जुम्ले का एक चोटा सा हिसा होता है या बड़े जुम्ले का एक चोटा हिसा होता है जिसे अगर आप जुम्ले से अलग करके भी लिखें तो वह एक मुकमल बात होती है अब पूरा एक जुमला होता है जैसे कि यहां लिखा है या पूरा एक मुकमल जुमला है इसी तरह से इस clever ears twitch at every strange noise around it. ये भी एक पूरी मुकमल बात है. तो लहाज़ा ये दो क्या है? ये independent clauses हैं. तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले जुमले की जानेब और इसे punctuate करने का तरीका सिखेंगे. इसके पहले letter को हमने पहले से ही capital कर दिया है. आगे पढ़ते हैं. ये जुमला यहां मुकमल हो जाता है. यहां हमने लगा दिया full stop का निशान. इसके फॉरण बाद हमने क्या करना है? अगले जो इसके full stop के बाद में आना वाला लाफस है. उसके पहले letter को करना है. Capital. यह हो गया capital. यहां भी आप देख सकते हैं. इसके पिछले जुमले में जिस तरह से आपने देखा था कि दो independent clauses एक ही जुमले में इस्त्माल किये गए थे. यानि वो एक compound जुमला था. और उसके दरम्यान में एक connector इस्त्माल किया गया था. तो जो ही आपको किसी जुमले की दरम्यान में इस तरह से कोई connector नजराइज यानि जैसे lefts and or या but तो आप ज़रूर चेक कर लीजिए कि उसके उस connector से पहले जुमले का जो हिस्सा है उससे पहले आने वाला जुमले का हिस्सा और उसके बाद में आने वाला जुमले का जो हिस्सा है वो किस तरह से है क्या वो independent clause है या नहीं. जैसे कि हम देख सकते हैं अगर इसको अलग-अलग इनको पढ़ें इन दो हिस्सों को और वो लगे कि ये पूरा जुमले है और पूरी बात समझ में आरी है तो इसका मतलब होगा ये independent clause है जैसे कि his fur is often scruffy ये एक पूरी बात है ये एक independent clause हो गया इसी तरह से it rarely looks it clean यानि वो कभी कबार उसे साफ करता है ये भी एक तरह से independent clause है लहाज़ा हमने ये उसूल सीखा था कि जब दो independent clauses एक जमले में इस्तमाल हो रहे हो और उनके दरमयान and का लवज हो तो उससे पहले आपने क्या लगाना है लाजमी एक कॉमा लगाना है अब यहाँ इसी जमले को punctuate करने का एक और तरीका भी है अगर आप चाहें तो कॉमा और and इन दोनों निशानात को खतम करके इसकी जगाँ आप लगा सकते हैं semi colon का निशान और semi colon का जो निशान है उसे इस तरह से इस्तमाल किया जाता है कि अगर दो चोटे जमले हो उन दो जमले को आपस में इस तरह से जोड़ना हो तो उनके दरमयान में आप इस तरह से semi colon का निशान लगाएंगे और पढ़ते वक्त पिर यहाँ कॉमा से ज़रा जाएगा यानि ठहरा जाएगा तो इस जुम्ले को इस तरह से पढ़ सकते हैं His fur is often scruffy, it rarely licks it clean. तो लहाजा इस जुम्ले की भी punctuation यहां complete हो गई, अगला जुम्ला देखते हैं He usually sits near the fire place and he often seems to be asleep. अब यह जो अगला हिसा है, इसे दोस तरह से punctuate किया जा सकता है इससे आगे आ रहा है लवस however और फिर मजीद यह कहा गया है When the milk is brought in he always gets alive and drinks it in no time अगर अब चाहें तो यह एक बहुत ही तफसीली या लंबा सा जुम्ला हो जाएगा तो इसे आप एक ही जुम्ले की सुरत में इस तरह लिख सकते हैं यहां आप लगा देंगे फुल स्टाप, इससे बाद बे आने में लेटर को कर दिया capital और फिर क्या करना है, यह जो दर्मयान में आ रहा है एक लवस इसे कहते है transitional device या यह एक तरह से conjunction होती है जुम्ले के दो बड़े हस्तों को आपस में मिलाता है यह और एक किसम का दो ख्यालागत या जुम्ले के जो दो हिस्से हैं उनके दरमयान एक रब्त या जोड पैदा करता है तो इस किसम के इसाफी लवस को जब जुμले के dरमयान में पर रिखे तो इससे पहले और इसके बाद दोनों जगा पर आप कौमा के निशान का इस्तमाल करेंगे तो इस तरह से ये एक लंबा सा जुमला हो जाएगा He usually sits near the fire place and he often seems to be asleep However, when the milk is brought in He always gets alive and drinks it in no time लेकिन अब इसी जुमले को हम चाहें तो दो हिसों में भी यानि दो अलग जुमलों में भी तोड़ सकते हैं मिसाल के तौर पर He usually sits in the fire place माफ कीज़िए He usually sits near the fire place and he often seems to be asleep अब यहां पर हम इस जुमले को मकमल करके यहां full stop अगर लगा दें फिर हम क्या करेंगे However का जो H है इससे हमें capital करना होगा क्योंकि यह अब निया जुमला शुरू हो रहा है लेकिन यहां भी इसी तरह से However के बाद कॉमा का निशान जो है यह बाकी रहेगा तो इस किसम का जो connector या conjunction या फिर कोई transitional device इस तरह से जुमले के शुरू में अगर इस्तमाल की जारी हो या दर्मयान में तो उसके बाद बाद की जगा अगर शुरू में इस्तमाल किया जारी हो तो उसके बाद कॉमा का निशान इस्तमाल करेंगे और जुमले के दर्मयान में इस्तमाल की जारी हो तो उससे पहले और बाद दोनों जगा कॉमा का निशान का इस्तमाल किया जाएगा तो इस तरह से अगला जुम्ला हो जाएगा however और जैसे के कॉमा के निशान के जगा पर थोड़ी देर के लिए रुका जाता है तो इसे इस तरह से पढ़ेंगे however when the milk is brought in he always gets alive and drinks it in no time लेकिन अब इस जुम्ले को पढ़ते हुए एक दम मुझे यहां इचानक एसास हुआ कि यहां भी इस जगा पर यह जो brought in के बाद यहां भी थोड़ी देर के लिए रुका गया है इसे पढ़ते हुए और उसकी वज़ा यह है कि दरसल जुम्ले का यह जो अगला हिस्सा है when the milk is brought in यह क्या है तो इन दोनों के दर्मियान भी कॉमा का निशान लगाया जाता है और पढ़ते वक्त इस जगा पॉज किया जाता है तो इस तरह से इस जुम्ले को पढ़ेंगे और अब देखते हैं यह किस तरह से जो है यह माफ़ कीज़ कर देपेंडेंट क्लाउस है और यह यह है कि इसके शुरूप में अक्सर यह इस तरह से एक कन्जंग्शन आता है जैसा कि लफ्ज वैं यहा देख सकते हैं तो लहाँ अब यह बात क्लियर हो जाती है कि यहाँ एक dependent clause, independent clause से पहले आरहा है लहाज़ यहाँ इसके बाद कॉमा का निशान का इस्तमाल किया जाएगा और अब यह दूसरे clause को भी देख लेते हैं किस तरह से यह independent clause है इसे पढ़ेंगे और देखेंगे क्या यह sense मना रहा है He always gets alive and drinks it in no time जी हाँ, यह एक मुकमल जुम्ले की तरह है लहाज़ यह क्या है, यह है एक independent clause और चूंकि यह आ रहा था, dependent clause के बाद लहाज़ इन दोनों की दर्मयान हमने कॉमा का निशान लगा दिया लेकिन अगर यह जुम्ला इस तरह से होता कि independent clause जो है वो पहले आ रहा होता और यह जो dependent clause है वो बाद में आ रहा होता है कि जब किसी जुम्ले के दर्मयान में इस तरह से character इस्तमाल किया गया हो and part ya orca loves तो वहाँ भी आपने रुक कर ज़रा देखना है कि इस किसम के जो loves है इससे पहले और बाद का जो जुम्ले का हिस्सा है वो किस तरह से है क्या वो independent clause है जैसे कि he always gets alive और फिर यह दूसा हिस्सा है drinks it in no time तो यहाँ भी यह जो दो हिस्से हैं यह एक तरह से मजीद कह सकते हैं कि छोटे छोटे independent clauses है यानि जुम्ले का यह हिस्सा जो है वो एक compound noun की तरह है बाफ कीज़े का यह एक compound sentence की तरह है तो इसके लिए भी हमने क्या सीखा था जैसे कि हम इसे पहले भी कुछ जुम्लों में कर चुके हैं कि आपने क्या करना है connector से पहले एक कॉमा का निशान लगाना है तो यह हमने लगा दिया कॉमा का निशान इस तरह से अब यह इस जुम्ले की मुकमल punctuation जो है वो complete हो चुकी है तो आप यहाँ देख सकते हैं अगर इस पूरे जुम्ले का देखा जाए तो इसमें एक dependent clause और दो independent clauses आ रहे हैं और इसके जुम्ले को क्या कहा जाता है compound complex sentence तो compound complex sentence की इस तरह से punctuation की जाती है अब चलते हैं आखरी जुम्ले की तरफ यह है I think he is not as lazy as he appears to be तो यहाँ लगाना है full stop पहले letter को हमने इससे पहले ही यहाँ capital कर दिया था I को अब अगर आप गोर करें तो यहाँ लवज है he is जो के he is की contraction है तो contraction में क्या लगा जाता है इसमें लगा जाता है apostrophe का निशान E और S के दरमियान इस तरह से हमने लगा दिया apostrophe और अब हमारे इस पूरे passage की जो punctuation है वो मुकमल हो चुकी है इसमें कहीं भी direct speech का इस्तमाल नहीं किया गया लहाज़ हमने punctuation के निशानात को नहीं कि कोई रढ़े स्पीच होती है और उसे एक दूसरश शखर लिख रहा होता है और उसके दरमियान वो अपनी किसी राय को जब शामल करता है तो उसे इस तरह से square bracket में लगता है तो इस passage में इस तरह की भी कोई बात मौजूद नहीं थी लहाज़ा इस निशान का जो है वो भी इस्तमाल नहीं हुआ इसी तरह से इसमें कोई सवाल वगारा भी नहीं था तो हमने question mark का भी इस्तमाल नहीं किया लेकिन इस जमले का यह जो आखरी जमला है इसे अगर हम जोड़दार अंदाज से क्यूंकि यह एक मानी खेज यानि कि इस जमले के अंदर इस पूरे passage का एक तरह से नचोड़ है तो इसे भरपूर अंदाज में अगर कहनी की यानि आप यह बताना चाहें कि कहा गया या पढ़ा जाए तो फिर आप क्या करेंगे इसके आखर में फूल स्टॉप की निशान की जगा आप लगा सकते हैं इस तरह से एक्सक्लमेशन मार्क का निशान तो यह भी दुरुस्त होगा यानि पढ़ते वक्त आप इसे इस तरह से पढ़ेंगे यानि आप जोर देकर इसे फिर पढ़ेंगे तो यह था पैसेज को पंक्ट्वेट करने का तरीका इसी तरह से आप पंक्ट्वेशन ली तमाम विडियोस को देखने के बाद मुख्तलिब किसम के पैसेज़स को लेकर उन्हें पंक्ट्वेट करने की कोशिश कीजिए इस तरह आप पंक्ट्वेशन में महारत हासल कर सकते हैं